हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में क्लास एट्थ की एक्सरसाइज 1.1 स्टार्ट करेंगे, जिसका पहला क्वेश्चन है यूजिंग अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टीज़ फाइंड। हमें जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको यूज़ करके और इनको सोल्व करना है। तो स्टेटमेंट हमारी है minus two upon three into three upon five plus five by two minus three by five into one by six. ये इक्वेशन हमारी गिवन है। इसमें हमें क्या करना है कि पहले टर्म्स देखनी है, कितनी टर्म्स हैं। टर्म्स कैसे चेक करेंगे, जब तक कि किसी के बीच में, किसी भी नंबर के बीच में प्लस माइनस नहीं आ जाता तब तक वो एक ही टर्म्स है। तो जैसे यहाँ इनके बीच में मल्टीप्लाई है तो ये दोनों एक टर्म्स है, फिर प्लस आ गया, फिर ये एक टर्म्स है और फिर ये एक टर्म्स है। इनमें से पहले देखेंगे कि कॉमन किसमें है। जैसे ये जो पहली टर्म है इसमें थ्री बाई फाइव है और जो थर्ड टर्म है इसमें थ्री बाई फाइव है, तो इन दोनों में कॉमन है। पहले इन दोनों को रीअरेंज करके लिखेंगे। तो पहले एज इट इज़, फिर इस टर्म को हम पहले लिखेंगे minus three by five into one by six और जो प्लस फाइव बाई टू है इसको हम लास्ट में लिखेंगे। ये हमारी कौन सी आइडेंटिटी यूज़ होती है यहाँ, ये हमारी है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। और फिर नेक्स्ट हम आगे करेंगे तो इन दोनों में हम कॉमन देख रहे हैं, इसमें भी थ्री बाई फाइव है, इसमें भी थ्री बाई फाइव है, तो इसको हम कॉमन निकालेंगे। कॉमन करने के बाद हमने कॉमन लिया है three by minus three by five, इसमें हम प्लस थ्री बाई फाइव भी ले सकते हैं। प्लस का अगर लेंगे तो साइन एज इट इज़ रहेंगे, माइनस निकाल लिया तो साइन चेंज होंगे। जैसे यहाँ माइनस टू बाई थ्री है, ये कॉमन निकालने के बाद हमारी ये टर्म्स बचती है, तो माइनस की है तो यहाँ बाहर माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये हमारा बचेगा टू बाई थ्री। फिर माइनस माइनस ये हमारा प्लस हो गया, थ्री बाई फाइव हम कॉमन ले चुके तो हमारा बचा वन बाई सिक्स और प्लस में five by two as it is. ये हमारी कौन सी हो गई, ये हमारी हो गई डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी कौन सी है, अब हम देखेंगे। जैसे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो है A star B is equals to B star A, इसका मतलब है कि जो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में जैसे हम ए प्लस बी करते हैं तो बी प्लस ए ये इक्वल होगा, यानी अगर टू प्लस थ्री करें और थ्री प्लस टू करें तो दोनों फाइव आएँगे। तो ये हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है। ये काम ये कहाँ काम करती है, ये ओनली एडिशन एंड मल्टीप्लिकेशन पे यूज होती है, सब्ट्रैक्शन और डिवाइड पे नहीं होगी। और ऐसे ही डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या है, A into B star C is equals to क्या होगा, ए की हम बी से मल्टीप्लाई करेंगे, A B star A C. ये भी हमारी प्लस और माइनस पे ही काम करेगी। जैसे हम अगर देखें इसका एग्जांपल अगर हम देखें तो two into three plus four है, तो इसको हम टू इंटू थ्री सिक्स कर सकते हैं, प्लस में टू इंटू फोर जो है वो एट, ये हमारी फोर्टीन आ जाएगी। या फिर इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं टू इंटू सेवन, ये भी हमारा फोर्टीन आ जाएगा। तो ये हमारी हो गई डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, ये प्रॉपर्टी यूज़ हो गई। अब आगे हम करेंगे ये जो पार्ट है हमारा बोडमास के अकॉर्डिंग, पहले हम ब्रैकेट सोल्व करेंगे, तो ब्रैकेट जब सोल्व करेंगे एलसीएम लेके तो ये हमारा आ जाएगा फाइव बाई सिक्स। फिर हम इस पार्ट को सोल्व करेंगे तो ये हमारा आ गया फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, थ्री से सिक्स को डिवाइड करेंगे तो टू आ जाएगा।
ये माइनस वन बाई टू आ गया प्लस फाइव बाई टू, फिर से ये रैशनल नंबर प्लस में आ गया तो हम इसका फिर एलसीएम लेंगे टू आ जाएगा और इसको एलसीएम लेके सोल्व करेंगे तो हमारा आंसर जो है वो टू आ जाएगा। Now next question, write the additive inverse of each of the following. हमें जो नंबर गिवन है उनके एडिटिव इनवर्स लिखना है। एडिटिव इनवर्स में क्या करना है कि सिर्फ साइन चेंज करना है। जैसे ये टू बाई एट है तो ये हो जाएगा माइनस टू बाई एट। अब ये यहाँ हमारा गिवन है minus six by minus five, minus minus ये प्लस हो गया, पहले नंबर को सोल्व करेंगे, ये आ गया हमारा सिक्स बाई फाइव। अब इसका एडिटिव इनवर्स लिखेंगे तो सिर्फ साइन चेंज करना है, ये प्लस का है इसको माइनस का करके लिखना है, minus six by five. Now question number third है वेरीफाई that. हमें वेरीफाई करना है minus of minus x is equals to x four, ये हमें वेरीफाई करना है किसके लिए, x is equals to eleven by fifteen के लिए। तो पहले हम एल एच एस साइड लेंगे, तो एल एच एस साइड में हम x minus of minus x is equals to हम एक्स की वैल्यू पुट करेंगे तो माइनस ऑफ ब्रैकेट में माइनस और एक्स की वैल्यू हमारी है इलेवन बाई फिफ्टीन, तो इलेवन बाई फिफ्टीन पुट करेंगे, माइनस माइनस की मल्टीप्लाई हमारी प्लस हो जाती है, तो जो एल एच एस साइड है वो हमारी क्या आ गई इलेवन बाई फिफ्टीन। अब आर एच एस साइड देखेंगे, आर एच एस साइड में एक्स है, एक्स की वैल्यू हमारे पास है इलेवन बाई फिफ्टीन, ये हमने आर एच एस साइड लिख दी eleven by fifteen. L H S और आर एच एस दोनों इक्वल आ गई, तो ये हमारा वेरीफाई हो गया minus of minus x is equals to x. ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड हो गया। Now question number four, find the multiplicative inverse of the following. अब हमें मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड करना है। जैसे हमने एडिटिव इनवर्स में किया है कि सिर्फ साइन चेंज करना है, हम मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में क्या करेंगे कि जो नंबर गिवन है उसका रेसिप्रोकल करेंगे। जैसे माइनस थर्टीन है तो multiplicative inverse of minus thirteen क्या होगा, इसका रेसिप्रोकल जब हम करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा माइनस वन बाई थर्टीन। इसमें साइन चेंज नहीं होगा, सिर्फ रेसिप्रोकल करना है। जैसे सेकेंड नंबर हमारा गिवन है minus five by eight into minus three by seven, तो पहले हम इसको सोल्व करेंगे, माइनस माइनस प्लस फाइव की थ्री से मल्टीप्लाई फिफ्टीन और एट की सेवन से मल्टीप्लाई फिफ्टी सिक्स, ये हमारा नंबर हो गया। इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड करेंगे तो इसका रेसिप्रोकल कर देंगे fifty six by fifteen. Now next है नेम द प्रॉपर्टी. हमें जो पार्ट्स गिवन है उसमें प्रॉपर्टी बतानी है कि कौन सी यूज होगी। तो minus four by five into one is equals to one into minus four by five. One की हम जिससे भी मल्टीप्लाई करेंगे सेम नंबर आता है, ये हमारा आ गया माइनस वन बाई फाइव। तो वन जो हमारा वो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है, तो यहाँ हमारी कौन सी आइडेंटिटी हो जाएगी, one is multiplicative identity. Next part है minus thirteen by seventeen into minus two by seven is equals to minus two by seven into minus thirteen by seven. ये हमारा वही पार्ट आ गया, A into B is equals to B into A. तो ये हमारी कौन सी प्रॉपर्टी है, commutative property. Now next is minus nineteen upon twenty nine plus sorry multiply into twenty nine upon nineteen. जब हम किसी दो नंबर्स का, जब किसी नंबर्स की मल्टीप्लाई यानी ए की मल्टीप्लाई अगर हम इसके रेसिप्रोकल से करते हैं वन बाई ए से, तो वो जो हमारा वन आ जाता है। जब वन आ जाए तो ये हमारी हो जाती है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो इसमें इन दोनों की मल्टीप्लाई जो है वो वन के इक्वल है, तो ये हमारी कौन सी आइडेंटिटी हो गई, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आइडेंटिटी।
Now question number six is the multiply multiply six by thirteen by the reciprocal of minus seven by sixteen. हमें सिक्स बाई थर्टीन की मल्टीप्लाई करनी है इसके रेसिप्रोकल से, तो पहले इसका रेसिप्रोकल फाइंड करेंगे। Reciprocal of minus seven by sixteen is equals to क्या होगा, माइनस सिक्सटीन बाई सेवन। फिर इसकी मल्टीप्लाई हम इससे करेंगे, तो इसकी मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स की माइनस सिक्सटीन से तो minus ninety six and thirteen की सेवन से करेंगे तो नाइन्टी वन। ये हमारा आंसर आ गया। Thank you guys.
Hello student, आज हम इस वीडियो में क्लास एट्थ की एक्सरसाइज 1.1 के question number seven to ten discuss करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन करने से पहले हम एक प्रॉपर्टी करते हैं जिसका नाम है एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी। एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी में क्या है कि A into B into C, यहाँ हम पहले बी और सी की मल्टीप्लाई कर रहे हैं और आर एच एस साइड जो है equals to R H S side में हम पहले ए और बी की मल्टीप्लाई करके फिर उसको सी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो दोनों में हम चेक करेंगे एक एग्जाम्पल लेके जिसमें ए की वैल्यू टू है, बी की वैल्यू थ्री है और सी की वैल्यू फोर है। तो यहाँ एल एच एस साइड में हम पहले थ्री और फोर की मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जो ट्वेल्व आ गई उसकी फिर टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ट्वेंटी फोर आ गई। अब जबकि आर एच एस साइड में हम पहले टू और थ्री की मल्टीप्लाई करके सिक्स को फिर हम फोर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ट्वेंटी फोर आ गई। मीन्स जो एल एच एस और आर एच एस है वो हमारी दोनों इक्वल आ गई। ये हमारी एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी है। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन डिस्कस करेंगे। Tell the property allow you to compute, जो स्टेटमेंट हमारी गिवन है उसमें कौन सी प्रॉपर्टी है उसका नाम हमें बताना है। तो यहाँ पे हम पहले इसमें क्या कर रहे हैं कि सिक्स और फोर बाई थ्री की मल्टीप्लाई कर रहे हैं, फिर उसकी मल्टीप्लाई वन बाई थ्री से कर रहे हैं। जबकि इस पार्ट में हम पहले वन बाई थ्री की सिक्स से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और फिर उसमें की फोर बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ हमें कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ हो रही है उसका नाम बताना है। तो ये कौन सी प्रॉपर्टी हो गई हमारी एसोसिएटिविटी प्रॉपर्टी। अब क्वेश्चन नंबर एट हम डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, is eight upon nine the multiplicative inverse of minus one into one by eight, y और why not. हमें ये बताना है कि क्या एट अपॉन नाइन जो है वो इस गिवन नंबर का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है या नहीं है। तो हम इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड करेंगे। Multiplicative inverse of minus one into one by eight. तो इस नंबर, ये नंबर जो है ये पहले मिक्स फ्रैक्शन में, इसको हम प्रॉपर फ्रैक्शन में लेके आएंगे तो ये हमारा हो गया माइनस नाइन बाई एट। इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, इसका हम रेसिप्रोकल करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा माइनस एट अपॉन नाइन। जबकि जो गिवन है क्वेश्चन में वो क्या है एट अपॉन नाइन, ये पॉजिटिव गिवन है और हमारा आ रहा है नेगेटिव। तो मीन्स जो गिवन है वो हम इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स नहीं है। That is eight upon nine is not multiplicative inverse of minus one into one by eight. Now question number nine, is zero point three the multiplicative inverse of three into one by three. Zero point three जो है क्या वो इस three into one by three का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है, हमें ये चेक करना है वाई और why not. तो हम चेक करेंगे तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ ये जो मिक्स फ्रैक्शन में इसको हम प्रॉपर फ्रैक्शन में लेके आते हैं तो टेन बाई थ्री हमारा एक नंबर हो गया। इसका जब हम मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स फाइंड करेंगे तो क्या करेंगे, इसका हम रेसिप्रोकल करेंगे जो कि हमारा आ गया थ्री बाई टेन। इसको जब हम डेसिमल में लेके आएंगे तो इसकी वैल्यू आ गई जीरो पॉइंट थ्री, यानी जो गिवन है वो हमारा सही है। तो इसका आंसर क्या होगा, yes. Now question number ten जिसका फर्स्ट पार्ट है rational number that does not have a reciprocal. हमें एक ऐसा रैशनल नंबर बताना है जिसका कोई रेसिप्रोकल नहीं है। ऐसा रैशनल नंबर हमारा होगा जीरो।
सेकंड पार्ट है rational number that are equals to their reciprocal. तो एक ऐसा रैशनल नंबर जिसका जो रेसिप्रोकल है वो उसी के इक्वल होगा, यानी वन जो है इसका रेसिप्रोकल करेंगे वन बाई वन तो वो वन के इक्वल होगा, माइनस वन का रेसिप्रोकल अगर हम देखें तो वो माइनस वन के इक्वल। तो ये हमारे रैशनल नंबर हो गए one and minus one. Now third part, rational number that is equal to its negative. ऐसा रैशनल नंबर जिसका जो rational number that is equal to negative, वो रैशनल नंबर बताना है जो उसके नेगेटिव के इक्वल होगा। तो ऐसा रैशनल नंबर हमारा जीरो ही है, जीरो पे नेगेटिव लगाने पे भी कोई इफेक्ट नहीं आता, तो जीरो जो है वो रैशनल नंबर है जो उसके नेगेटिव के इक्वल है। Thank you guys. Hello student, आज हम इस वीडियो में क्लास एट्थ की एक्सरसाइज 1.2 करेंगे, जिसका पहला क्वेश्चन है represent these number on the number line. ये नंबर हमारे पास गिवन है, इनको हमें नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है। तो गाइज नंबर लाइन हमें पता है सबको, नंबर लाइन हम ये लाइन ड्रॉ कर दी जीरो और यहाँ से स्टार्ट करेंगे। जीरो के जो आर एच एस साइड है वो हमारे पॉजिटिव नंबर होते हैं, one two three four up to so ये हमारे नंबर हो गए। तो हमें जैसे रिप्रेजेंट करना है किसको, सेवन बाई फोर को। तो हम ये ऐसे नंबर बना के और सेवन बाई फोर को रिप्रेजेंट करना है, तो क्या करेंगे, सबके अपॉन में हम फोर कर देंगे ऐसे, one by four, two by four, three by four, ये सबके अपॉन में करेंगे, ये हमारा हो जाएगा सेवन बाई फोर। तो ऐसे सबके अपॉन में फोर कर देंगे। फिर ये जो इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो सेम ही रहेगी, तो ये ऐसे हम कर देंगे सबके अपॉन में फोर। तो हमें जो जिस नंबर को रिप्रेजेंट करना है उसको हम इजीली कर पाएंगे। तो सेवन बाई फोर को करना है तो हम ये इस सेवन बाई फोर नंबर को ऐसे रिप्रेजेंट कर देंगे। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है represent minus two by eleven, minus five by eleven, minus nine by eleven on the number line. अब हम नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे और उसके हम ऊपर हमें रिप्रेजेंट करना है। तो जहाँ हमारी जीरो होती है उसके लेफ्ट साइड में जो है वो हमारे नेगेटिव इंटीजर होते हैं। तो यहाँ नेगेटिव लेफ्ट साइड में आएंगे, यहाँ पे वैसे ही minus one, minus two, minus three, minus four ऐसे अप टू सोन करते चलेंगे। और अपॉन में हमें क्या चाहिए, इलेवन, तो सबके अपॉन में हम इलेवन करते चलेंगे। यहाँ हम सबके अपॉन में इलेवन करेंगे तो हमें जो रिप्रेजेंट करना है उसको हम रिप्रेजेंट कर देंगे। जैसे माइनस टू बाई इलेवन को रिप्रेजेंट करना है, माइनस फाइव बाई इलेवन को करना है और माइनस नाइन बाई इलेवन को करना है। तो ये हो गई हमारे represent. Now question number third है write five rational number which are smaller than two. हमें पांच रैशनल नंबर लिखने हैं जो दो से छोटे हैं, जो टू से छोटे हैं वो। तो we can write two as, हम दो को ऐसे लिख सकते हैं, सेवन फोर्टीन बाई सेवन अगर करते हैं तो उसको सोल्व करने पे टू ही आता है, हम टू को लिखेंगे फोर्टीन बाई सेवन। अब हमें रैशनल नंबर करने हैं, कौन से rational, five rational number smaller than two. तो अब हम इससे जो छोटे हैं वो नंबर लिख सकते हैं, thirteen by seven, twelve by seven, eleven by seven, ten by seven, nine by seven, up to so on हम जितने चाहे वो लिख सकते हैं। Now next question is question number four, find ten rational number between. अब हमें रैशनल नंबर इनके बीच के जो नंबर गिवन है इनके बीच के टेन रैशनल नंबर फाइंड करने हैं। तो जो पहले इनका हम एलसीएम देखेंगे, जो नंबर गिवन उनका एलसीएम हो गया टेन, यहाँ से एलसीएम सोल्व करेंगे तो ये आ गया number minus four by ten and दूसरा आ गया फाइव बाई टेन। तो ये रैशनल नंबर फाइंड करने इनके बीच के रैशनल जो डिनोमिनेटर है वो सेम होने के बाद, अब जैसे ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है तो इनके बीच के हम सीधे लिख सकते हैं, जैसे minus four by ten, minus three by ten, minus two by ten, minus one by ten, zero, one by ten, two, मतलब मीन्स फाइव तक ये हमारे इसके बीच के रैशनल नंबर हो जाएंगे। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है find Five rational number between. अब इनके बीच के हम रैशनल नंबर फाइंड करेंगे तो वैसे ही सेम प्रोसीजर है। पहले हम इनका एलसीएम फाइंड करेंगे, एलसीएम आ गया फिफ्टीन, तो यहाँ से एलसीएम जब सोल्व करेंगे तो ये दोनों नंबर हमारे हो गए ten by fifteen and twelve by fifteen. अब हम इसको किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर सकते हैं, जैसे टेन से कर सकते हैं, नाइन से, एट से, फाइव से। तो हमने यहाँ पे इसको किया है ट्वेल्व से multiply, multiply and divide by twelve to both both number. इन दोनों नंबर्स को जब ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे और डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी बाई एट्टी और दूसरा हो जाएगा one forty four by eight one eighty. तो इनके बीच के हम जो नंबर हैं वो डिनोट कर देंगे। तो नम, जो रैशनल नंबर है वो क्या आएंगे, one twenty one by one eighty, one twenty two by one eighty up to so on, ऐसे करके one forty three upon one eighty, ये हमारे रैशनल नंबर हो गए। Now question number six है, write five rational number greater than minus two. Minus two से बड़े हमें पांच रैशनल नंबर बताने हैं। तो माइनस टू को हम लिख सकते हैं माइनस फोर्टीन बाई सेवन, जैसे हमने प्लस को लिखा था वैसे ही माइनस टू को माइनस फोर्टीन बाई सेवन लिख सकते हैं। इससे बड़े चाहिए तो जो नेगेटिव जो टर्म्स होती हैं उसमें जो नेगेटिव में जो नंबर छोटा होता है वही बड़ा होता है। तो इसके जो पीछे की जो टर्म्स हैं वो इससे ग्रेटर देन होंगी, तो वो पीछे की टर्म्स हम इसकी लिख देंगे, जैसे minus thirteen by seven, minus twelve by seven, minus eleven by seven. ये हो गए हमारे five rational number which is greater than minus two. Now next and last question, find ten rational number between. अब थ्री बाई फाइव और थ्री बाई फोर के बीच के हमें टेन रैशनल नंबर बताने। तो सेम प्रोसीजर, जैसे हम एलसीएम लेंगे दोनों का, तो एलसीएम आ गया ट्वेंटी, तो यहाँ से जब एलसीएम सोल्व करेंगे तो इन दोनों के जो नंबर हैं वो दोनों क्या हो जाएंगे, twelve by twenty and fifteen by twenty. फिर से हम इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे, यहाँ हमने टेन से मल्टीप्लाई और डिवाइड किया है तो नंबर हो गए हमारे one twenty upon two hundred and one fifty upon two hundred. तो यहाँ इन दोनों के बीच के रैशनल नंबर लिखने हैं, हम लिख सकते हैं कितने भी चाहें। तो one twenty by two hundred, one twenty two by two hundred, one twenty three by two hundred up to so on करके हम वन फिफ्टी अपॉन टू हंड्रेड तक के जो इसके बीच के रैशनल नंबर हैं वो सारे लिख सकते हैं। हमें दस चाहिए तो दस लिख सकते हैं। Thank you guys.